जय माँ काली मित्रों, आपका मेरे चैनल maakalimaadurgashaktisamwad में स्वागत है। मित्रों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, साथ ही नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कीजिए जिससे मेरी आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। मित्रों, आज का जो विषय है वो विषय ये है कि हमें किसी यज्ञ में, हवन में या किसी विशेष अनुष्ठान में, किसी शुभ कार्य में किस प्रकार के वस्त्र धारण करने चाहिए, किस प्रकार के रंगों का चुनाव करना चाहिए। तो इसी पर ये पूरी वीडियो है, आप वीडियो को पूरा सुनिएगा तभी आपको पूरी बात समझ में आएगी। देखिए, जैसे हम सामान्य जीवन में जीते हैं उस समय पर हम किसी भी रंग का चुनाव कर सकते हैं। अपनी दैनिक दिनचर्या में हम किसी भी रंग को पहन सकते हैं। लेकिन जब हमारे घर में किसी शुभ कार्य का आयोजन होता है, कोई हवन होता है, कोई अनुष्ठान होता है, तो उस समय पर हमें रंगों का चुनाव बहुत सोच समझ कर करना चाहिए, क्योंकि कुछ रंग ऐसे होते हैं जो शुभ कार्यों में निषिद्ध होते हैं। निषिद्ध का अर्थ होता है, निषिद्ध का अर्थ अशुभ नहीं होता। अशुभ एक अलग शब्द होता है, निषिद्ध एक अलग शब्द होता है। निषिद्ध का अर्थ होता है कि यानी शुभ कार्यों में जिन रंगों का होना मना होता है वो रंग आप उन शुभ कार्यों में नहीं पहन सकते। तो ऐसी परिस्थिति में आपको वो रंगों का चुनाव करना चाहिए जो कि शुभ कार्य में पहने जाते हैं, किसी अनुष्ठान में पहने जाते हैं। तो उन्हीं रंगों के बारे में हम बात करते हैं। देखिए, जब हमारे घर में कोई पूजा होती है या कोई हवन होता है या कोई अनुष्ठान होता है जो वैदिक विधि से मन किया जाता है या वैष्णव रूप से किया जाता है, तो उस समय पर हमें शुभ रंग पहनने चाहिए। शुभ रंग होते हैं लाल रंग, पीला रंग, हरा रंग और गुलाबी रंग, यानी इस तरह के जो रंग होते हैं या इनसे मिलते जुलते हुए रंग आप पहन सकते हैं। अगर आपके घर में कोई शुभ कार्य होता है तो उस समय पर आपको तीन रंग ऐसे होते हैं जो आपको धारण नहीं करने चाहिए। आपको पूर्णतया नीला रंग नहीं धारण करना चाहिए, पूर्णतया काला रंग आपको बिल्कुल भी शुभ कार्यों में धारण नहीं करना चाहिए और पूर्णतया सफ़ेद रंग भी आपको धारण नहीं करना चाहिए। अगर आप कोई ऐसा वस्त्र पहनते हैं जिसमें थोड़ा बहुत ही एक रंग होता है तो वो चल सकता है, लेकिन अगर आप पूर्णतया इसी रंग का प्रयोग करते हैं तो ये रंग जो होते हैं वो शुभ कार्यों में निषिद्ध होते हैं। जो सुहागन स्त्रियां होती हैं, सुहागन स्त्रियों को शुभ कार्यों में हमेशा लाल रंग पहनना चाहिए। अगर आप देवी उपासना कर रहे हैं, कोई देवी का अनुष्ठान कर रहे हैं, तो उस समय पर आपको लाल रंग का प्रयोग करना चाहिए, यानी लाल रंग के वस्त्र आपको पहनने चाहिए। अगर आप भगवान कृष्ण का कोई अनुष्ठान करते हैं तो उस समय पर आपको पीला रंग पहनना चाहिए, क्योंकि भगवान कृष्ण को पीला रंग अति प्रिय होता है। तो ऐसे समय पर आपको पीला रंग धारण करना चाहिए। अब हम बात करते हैं कि क्या काला, नीला और सफ़ेद रंग पूर्णतया निषिद्ध होते हैं, क्या उनको अन्य व्यक्ति धारण नहीं करते हैं? देखिए, जो लाल और काला और सफ़ेद रंग होता है, ये रंग एक विशेष अनुष्ठान में पहना जाता है। अगर हम तांत्रिक लोगों की बात करें या तंत्रोक्त मार्ग की बात करें तो आपने देखा होगा जो तांत्रिक होते हैं या जो काली उपासक होते हैं वो काले रंग को ही वरीयता देते हैं, वो काले रंग के वस्त्र धारण करते हैं। और किसी भी अनुष्ठान में अगर आप बात करते हैं कि माँ काली का अगर कोई अनुष्ठान होता है या भैरव जी का कोई अनुष्ठान होता है या भगवान शनि का कोई अनुष्ठान होता है तो उस समय पर काले वस्त्र धारण किए जाते हैं, क्योंकि उस अनुष्ठान में इस रंग को मान्य किया गया है, तो इसलिए इस तरह के वस्त्रों का प्रयोग इन अनुष्ठानों में किया जाता है। इसी प्रकार से शनि भगवान के अनुष्ठान में नीले वस्त्र का भी प्रयोग किया जाता है और काले वस्त्र का भी प्रयोग किया जाता है। अब बात आती है सफ़ेद वस्त्र की। सफ़ेद वस्त्र का जो प्रयोग किया जाता है वो भगवान शिव के अनुष्ठान में किया जाता है। अगर आप भोलेनाथ का कोई भी अनुष्ठान करते हैं तो भगवान को सफ़ेद रंग बहुत प्रिय होता है। अगर आप कोई भगवान, अगर आप चंद्रमा से पीड़ित हैं और सोमवार के व्रत करते हैं तो उस समय पर भी आप सफ़ेद वस्त्र धारण कर सकते हैं, क्योंकि सफ़ेद रंग चंद्रमा का होता है और सफ़ेद रंग ही भगवान शिव को अति प्रिय होता है। तो उनके अनुष्ठान करते हुए, उनके विशेष दिन में पूजा करते हुए आप सफ़ेद रंग को धारण कर सकते हैं। लेकिन जब शुभ कार्य घर में होते हैं तो सुहागन स्त्रियों को कभी भी सफ़ेद रंग धारण नहीं करना चाहिए, क्योंकि सफ़ेद रंग अशुभता का प्रतीक होता है सुहागन स्त्रियों के लिए। तो ऐसी परिस्थिति में जब आपके घर में शुभ कार्य हो तो किसी भी सुहागन स्त्री को सफ़ेद रंग बिल्कुल भी धारण नहीं करना चाहिए। उसी प्रकार से आपको नीला और काला वस्त्र शुभ कार्यों में सिर पे नहीं रखना चाहिए। जब आपके घर में कोई भी शुभ कार्य होता है तो आपको सर ढकने के लिए कहा जाता है, तो आपका जो जो साड़ी होती है या आपका जो चुनरी होती है या दुपट्टा होता है वो भी काले या नीले रंग का या सफ़ेद रंग का नहीं होना चाहिए। वो भी लाल रंग का होना चाहिए, पीला होना चाहिए, हरा होना चाहिए, गुलाबी होना चाहिए, सुनहरी होना चाहिए। तो इस तरह के रंग होने चाहिए जब आप कोई भी शुभ कार्य करते हैं। तो मित्रों, रंगों का अपने आप में एक विशेष महत्व होता है, लेकिन जब आप एक विशेष अनुष्ठान करते हैं, यानी कि आप भैरव जी का अनुष्ठान करते हैं, माँ काली का अनुष्ठान करते हैं, माँ बगलामुखी का अनुष्ठान करते हैं, या आप माँ दुर्गा का अनुष्ठान करते हैं, या किसी भी देवी देवता का अनुष्ठान करते हैं, या आप कह सकते हैं, हम उदाहरण के रूप में आपको बताते हैं, अगर आप माँ बगलामुखी का अनुष्ठान करते हैं तो उनके अनुष्ठान में हर चीज़ पीली होनी चाहिए, यानी पीली बाती का ही माँ को दीपक लगाया जाता है, फिर पीले ही वस्त्र धारण किए जाते हैं, पीले ही फूलों का प्रयोग किया जाता है, पीला ही नैवेद्य माँ बगलामुखी को चढ़ाया जाता है। तो ये अनुष्ठान की विशेषता होती है, एक विशेष रंग के द्वारा एक विशेष देवी देवता की पूजा की जाती है, तो उस समय पर रंग का विशेष महत्व होता है, तो आप उस समय पर उन रंगों को धारण कर सकते हैं। तो ये विशेष रंग हैं जिनका आपको ध्यान रखना है, शुभ कार्यों में ध्यान रखना है और अपने दैनिक जीवन में आपको इतना ज़्यादा विचार नहीं करना पड़ता रंगों को लेकर। लेकिन जहाँ पर बात शुभ कार्य की आती है तो उस समय पर आपको अवश्य ही विचार करना चाहिए, क्योंकि अगर आप विचार नहीं करते तो कहीं ना कहीं आपको कोई ना कोई परेशानी अवश्य होती है। तो ऐसी परिस्थिति में छोटी-छोटी बातों का ध्यान रखिए और अपने जीवन को सुखमय बनाइए। तो मित्रों, ये थी जानकारी आप सभी के लिए। माँ भगवती से यही प्रार्थना करते हैं कि वो आपके भंडारे भरती रहे, आपकी सभी मनोकामनाओं को पूर्ण करती रहे। आपसे जल्दी मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय महाकाली, जय महाकाल।